बीजी लाइफ में लोगों के पास टाइम ही कहा रहता है कि खुद पे ध्यान दे जिसके कारण मोटापा लोगों का बढ़ता जा रहा है लेकिन जो मैं आज होम रेमिडी लेके आई हूँ रेस्पी लेके आई हूँ आप उसे एक बार बनाईएगा तो सालो भर खाईएगा औ उससे आपका मोटापा भी कमेगा हैलो फ्रेंड आई होप आप सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ और यह देखिए यह मैंने घर पे बनाया हुम्रे मेरी जिसे बच्चे बुढ़े जवान हर उम्र के लोग बहुत ही अच्छे से खाएंगे और खाने में यह ब आमला आमला तो जानते हैं गुनो का खजाना है अमरित्फल भी इसे कहते हैं तो आमला आपको लेना है और आमले को धोग के मैंने अच्छे से पोच दिया है और इसे अब स्टीम करना है इसे डायरेक्ट पानी में डाल के उबालना नहीं है इसे स्टीम कर देना है देखिए तो किसी पतेले में पानी डाल के उस पे छलनी रख के आप इसे स्टीम कर सकते हैं, इसे डारेक्ट पानी में नहीं डालिएगा, अगर आपको ज़्यादा दिन तक इसे स्टोर करके रखना, इसे डारेक्ट पानी में मत डालिएगा, और इस तरह से स्टीम कर दीजेगा, और य अगर नहीं पका है तो कुछ दिर और रहने दीजेगा अगर पक जाएगा तो इसे निकाल लीजेगा तो ये बहुत ही अच्छी होम रेमेडी है आप घर पे एक वार ठंड में तु जानते हैं आमला कितना मिलता है अब बहुत ही अच्छा-च्छा मिलता है तो आप इसे एक व अच्छा आप देखते रहिएगा मैं बताऊंगी और आमला तो इतना अच्छा होता है हमारे पाचन तंत्र को भी बहुत अच्छा कर देता है और जिससे हमारे खाना डाइजेस्ट होता है और खाना डाइजेस्ट अगर होता है तो अब मोटापा खुद भगुत कम होने करेंगे में अपने खाने में सामिल कर इए जिससे आपका खाना बहुत अच्छा से डाइजेस्ट हो जाएगा और आपका विट भी कमेगा और एक फॉर्मूला आजकल बहुत चलन में है बतिस का फॉर्मूला तो उस में अपना ही है, आजकल बहुत सारे लोगों seconds मैंने सुना है कि 32 का फॉर्मूला अपना के उन्होंने अपना वेट कम किया है तो नेक्स्ट वीक सी वीडियो में आपको ये फॉर्मूला भी बताऊंगी 32 का फॉर्मूला जिसे आप अपना वेट कम कर सकते हैं ये देखिए यहां मैंने अब वो जो आमला था वो पक चुका तो इसे मेने मेस्क करके अब इसे में मैं डाल रही हूँ करहें में थोड़ा सा ओयल डाला है आप जो भी ओयल खाते वह आपसे डाल दीजिए और यहां मैं डाल रही हूँ अजवाइन मंगरेला सॉंफ जीरा ये सब फोरन में डाल यानि तड़के में तो अजवाइन तो और ये मंगरेला और अजवाइन पेट के लिए बहुत अच्छा होता है मंगरेला अजवाइन सौफ जीरा ये सब हमारे पेट के लिए बहुत अच्छा होता है ये देखे ये और ये सब मैंने डाल दिया है सारे आमले को मैंने मैस करके इसमें डाल दिया है और इसे थोड़ा थोड़ा भूनना है धीमियाच में भून ये थोड़ा ताकि ये नीचे बैठे ना कि इसमें थोड़ा भी हमें पानी नहीं डालना है बस इसी तरह से पकाना है और यहां मैंने थोड़ा सा डाला है थोड़ा से जब ये भून जाए तो इसमें डाल दीजे धनिया पाउडर और जीरा पाउडर दोनों का पाउडर मैंने इसमें डाल दिया है आप इसमें चाहें तो इसमें आप मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं अगर आप खाना चाहें और इसे और चट पटा बनाना चाहें तो यहां मैंने डाला है काला नमक काल दाल रही हूं गूर कि बैदा है यहां मैं गूर डाल रही हूं गूर हमारी सहत के लिए ज्याद आछा होता है और ठंड में और बहुता है、 इसम्हकूर में allá इसile में पइसे चाहिए बगा और ये देखिए ये गुर का जो पानी होता है उससे ही आम लपक जाता है और ये देखिए आप इसे फिर आप किसी भी जार में रख सकते हैं और ये एक साल तक ये चलेगा आई होप आपको ये जो मेरी वीडियो है वो पसंद आई होगी तो जाते जाते मेरे चैनल को लाइक से सब्सक्राइब जरू कर दे और बने रहे हैं मेरे चैनल पर तब तक के लिए बाई थैंक ये फूर वाचिंग